निर्भया केस तो आप लोगों को याद ही होगा। ये केस भी निर्भया केस की तरह ही है। बस फर्क ये है कि निर्भया केस सुर्खियों की जीनत बना। देश के लाखों करोड़ों लोग निर्भया केस में साथ खड़े थे और शायद यही वजह रही कि निर्भया के मुजरिमों को बहुत जल्द फांसी भी हो गई। लेकिन ये केस कागज के पन्नों में कहीं दब कर रह गया। इस मामले में गिने चुने लोगों के अलावा न तो किसी ने आवाज उठाई और न ही पीड़िता के परिवार की कोई मदद की। और एक गरीब परिवार 11 साल तक कानून की लड़ाई इस आस में लड़ता रहा कि निर्भया केस के मुजरिमों की तरह उनकी बेटी के गुनहगारों को भी फांसी की सजा होगी। लेकिन परिवार की आस उस वक्त दम तोड़ गई जब देश की सबसे बड़ी अदालत ने आरोपियों को बाइज्जत बरी कर दिया। ये पूरा मामला क्या है और कोर्ट ने आरोपियों को क्यों रिहा कर दिया, ये जानने के लिए बने रहे कहानी के एंड तक। तो आइए शुरू करते हैं दिल को चीर देने वाला ये दर्दनाक केस। उत्तराखंड की रहने वाली 19 साल की अनामिका एक गरीब परिवार में पैदा हुई मेहनती बेटी थी। उसका परिवार दिल्ली के कुतुब विहार इलाके में किराए के एक मकान में रहता था। परिवार में माता पिता के अलावा उससे छोटे दो भाई बहन थे। उसके पिता एक सिक्योरिटी गार्ड थे। पिता का हाथ बटाने के लिए अनामिका ने 19 साल की उम्र में ही नौकरी करनी शुरू कर दी थी। वो गुड़गांव के साइबर सिटी में काम करती थी। उसे पता था कि घर की पूरी जिम्मेदारी उसे उठानी है। उसकी आंखों में बहुत सारे सपने थे। वो उड़ना चाहती थी, लेकिन उड़ने से पहले ही तीन दरिंदों ने उससे उसके सारे सपने छीन लिए और उसके साथ हैवानियत का एक ऐसा खेल खेला गया कि इंसानियत भी शर्मसार हो गई। वो 9 फरवरी 2012 की शाम थी। अनामिका रोजाना की तरह काम से घर लौट रही थी। उसके साथ उसकी दो सहेलियां भी थीं। सूरज डूब चुका था, कुछ धुंधली रोशनी रह गई थी। बस से उतरते ही अनामिका के कदम तेज हो गए, क्योंकि घर तक 20 मिनट का पैदल रास्ता था जो उसे जल्द तय करना था। घर पहुंचते ही वो माँ से कहती थी, माँ मैं आ गई। लेकिन उस रोज़ वो घर पहुंची ही नहीं। वो अपने घर से कुछ ही मिनट की दूरी पर थी कि तभी उसके पास एक लाल रंग की टाटा इंडिका कार आकर रुकी। जब तक वह कुछ समझ पाती, कार में सवार तीन लोगों ने जबरन उसे कार में बिठाया और कार आगे बढ़ा दी। वहां पर मौजूद एक शख्स ने उनको रोकने की कोशिश भी की, लेकिन वो नाकाम रहा। उसकी दोनों सहेलियां ये देखते ही अनामिका के घर की तरफ दौड़ी और घर जाकर उसके पिता को ये खबर दी। अनामिका के पिता मदद के लिए तुरंत पुलिस स्टेशन पहुंचते हैं और इस वारदात के बारे में पुलिस को बताकर मदद की गुहार लगाते हैं। लेकिन पुलिस वालों ने उन्हें ये कहकर वापस कर दिया कि अभी उनके पास इस वक्त कोई गाड़ी मौजूद नहीं है। और इसी लापरवाही के चलते उस रात अनामिका के साथ जो हुआ उसे सुन किसी की भी रूह कांप जाए।
उधर पुलिस के हिले बहाने थे, इधर लाल इंडिका कार के अंदर तीन दरिंदों के बीच एक मासूम लड़की डरी सहमी अपनी इज्जत की भीख मांग रही थी। पुलिस की लापरवाही के चलते आरोपी पीड़िता को लेकर हरियाणा की सीमा में दाखिल हो गए। इस दौरान रास्ते में आरोपियों ने एक ठेके से बियर भी खरीदी। दिल्ली से हरियाणा तक के 120 किलोमीटर के सफर के दौरान आरोपियों ने अनामिका को ज्यादती का निशाना तो बनाया ही, साथ साथ अनामिका के शरीर को सिगरेट से जलाते भी रहे। इस दौरान अनामिका कार के अंदर शोर मचाते हुए जान बचाने की गुहार लगाती रही, लेकिन कार का शीशा बंद होने की वजह से न तो किसी राहगीर को उसकी आवाज़ सुनाई दी और न ही उन तीन आरोपियों को ही कोई रहम आया। बदहवास हालत में अनामिका ने जब आरोपियों से पानी पीने की इच्छा जाहिर की तो आरोपियों के दिमाग में उसकी हत्या करने की बात आई। सबसे पहले उन्होंने पीड़िता की आंखें फोड़ दी। उसके बाद एक जगह उन्होंने कार रोकी और उसे पानी पिलाया। जिस घड़े से उन्होंने उसे पानी पिलाया, उसी घड़े से उसके सिर पर वार करके उसे भी जख्मी कर दिया। इतने से भी उन हैवानों का दिल नहीं भरा तो उन्होंने पेचकस को गाड़ी के साइलेंसर पर रखकर गर्म करने के बाद उससे भी उसके शरीर को जलाया। दरिंदगी की हदें तो तब पार कर गईं जब पीड़िता पाट को भी उन दरिंदों ने जला दिया और बियर की बोतल तोड़कर उसके शरीर पर वार करके उसे बुरी तरह जख्मी कर दिया। तरह तरह की यातनाएं देने के बाद उन दरिंदों को जब यकीन हो गया कि अब उसकी मौत हो चुकी है तो उसकी लाश को रेवाड़ी में एक सुनसान जगह पर फेंक कर फरार हो गए। इधर अनामिका के पिता ने अपनी बेटी की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करा दी थी। रिपोर्ट दर्ज होने के बाद भी पुलिस लापरवाही बरतती रही। खैर, जब पुलिस पर ज्यादा दबाव पड़ने लगा तो उसने अपनी तफ्तीश तेज की और लोगों से पूछताछ शुरू की। पूछताछ में पता चलता है कि लाल रंग की टाटा इंडिका कार हरियाणा की तरफ जाती देखी गई है। काफी छानबीन के बाद पुलिस को एक कामयाबी मिलती है। घटना के चार दिन बाद एक लड़के को लाल रंग की इंडिका कार के साथ पकड़ा गया। लड़के का नाम था राहुल। पुलिस ने जब उससे सख्ती से पूछताछ की तो वह तोते की तरह बोलता चला गया। उसने बताया कि अनामिका के किडनैप में उसका भाई रवि और विनोद भी शामिल थे। उन्होंने उसे अपनी ज्यादती का निशाना बनाया और फिर उसकी हत्या कर रोधई गांव के पास एक खेत में उसकी लाश फेंक दी। उसकी निशानदेही पर पुलिस ने अनामिका की लाश रोधई गांव से करीब 30 किलोमीटर दूर एक सरसों के खेत से बरामद कर ली। साथ ही लाश के पास से पुलिस को दो प्लास्टिक के गिलास, एक खाली नमकीन की पैकेट, मिट्टी के बर्तन का टुकड़ा और लाल रंग का बम्पर का टूटा हुआ टुकड़ा मिला। साथ ही लाश के ऊपर से कुछ बाल भी इकट्ठा किए गए। आरोपी की निशानदेही पर पुलिस ने अनामिका का मोबाइल फोन और उसके कुछ जरूरी सामान भी जब्त कर लिए, जो कि आरोपियों ने जलाने की कोशिश की थी। साथ ही पुलिस को कार में जैक और स्पैनर भी मिले, जिनका इस्तेमाल अनामिका की हत्या के लिए किया गया था। कार से ही पुलिस को अनामिका के बाल और कार की सीटों पर खून के धब्बे भी मिले। पुलिस ने रवि और विनोद की मोबाइल लोकेशन ट्रैक कर उन्हें भी गिरफ्तार कर लिया। तीनों ही आरोपी हरियाणा के रहने वाले थे और ड्राइवर की नौकरी करते थे। वारदात के वक्त उनकी उम्र 23 से 27 साल के करीब थी। आरोपियों से पूछताछ में कत्ल की जो वजह निकलकर सामने आई, उसके मुताबिक रवि अनामिका से एक तरफा प्यार करता था। उसने अनामिका को प्रपोज किया था, जिसे अनामिका ने ठुकरा दिया। रवि को अपना ठुकराया जाना बर्दाश्त नहीं हुआ और उसने अपने भाई और दोस्त के साथ मिलकर अनामिका को किडनैप किया और फिर तीनों ने अनामिका को अपनी जाति का निशाना बनाने के बाद बेरहमी से मौत के घाट उतार दिया। खैर, इसके बाद जांच के दौरान मिली तमाम ज़रूरी चीज़ों को दिल्ली पुलिस ने फॉरेंसिक जांच के लिए लैब भेज दिया और जांच पूरी होने के बाद तीनों आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट कोर्ट में दाखिल कर दिया। 26 मई 2012 को कोर्ट ने तीनों आरोपियों के खिलाफ आईपीसी की धारा तीन सौ पैंसठ, तीन सौ सड़सठ, तीन सौ छिहत्तर दो, तीन सौ सतहत्तर, तीन सौ दो और 201 के तहत आरोप तय किए और ट्रायल शुरू किया गया। लगभग उनचास गवाहों और सबूतों को जांचने के बाद निचली अदालत ने 19 फरवरी 2014 को अपना फैसला सुनाया। अपने फैसले में कोर्ट ने इस मामले को रेयरेस्ट ऑफ द रेयर मानते हुए तीनों आरोपियों को अगवा, रेप और हत्या का दोषी करार दिया। निचली अदालत ने कहा था कि दोषी किसी तरह के रहम के हकदार नहीं, उनके लिए उम्र कैद की सजा भी काफी नहीं है। निचली अदालत ने डीएनए रिपोर्ट के आधार पर यह फैसला सुनाया था। इसके बाद 26 अगस्त 2014 को हाईकोर्ट ने भी निचली अदालत के फैसले पर अपनी मुहर लगा दी। इसके बाद आरोपियों ने अपने बचाव के लिए सुप्रीम कोर्ट का रुख किया और सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला सुनाया उसने सबको हैरान कर दिया। तीन जजों justice U U Lalit, justice Ravindra Bhat और जस्टिस बेला त्रिवेदी के बेंच ने यह मामला सुना। 6 अप्रैल 2022 को अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया। इस बीच जस्टिस ललित भारत के प्रधान न्यायाधीश बन गए। बतौर सीजेआई उनके आखिरी दिन उनकी अगुवाई में सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में फैसला सुनाते हुए तीनों आरोपियों को बाइज्जत बरी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने 40 पेजों का अपना फैसला लिखवाते हुए अनामिका के दोषियों को कथित सबूतों के अभाव में बेनिफिट ऑफ डाउट देते हुए रिहा किया। आरोपियों को बरी करते हुए कोर्ट ने माना कि दिल्ली पुलिस ने इस मामले में जो जांच की वो संदेह से परे ये साबित करने में नाकाम है कि अनामिका की हत्या इन्हीं तीन आरोपियों ने की है। जैसे कि आरोपियों और पीड़िता का डीएनए सैंपल तुरंत जांच के लिए लैब भेजा जाना चाहिए था, लेकिन 14 और 16 फरवरी को लिया गया सैंपल 27 फरवरी तक पुलिस मालखाने में पड़ा रहा। ऐसे में इस आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता कि सैंपल में हेरफेर की गई हो। साथ ही आरोपियों की इंडिका कार की सीट पर खून के धब्बे भी मिले थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसे भी मजबूत एविडेंस नहीं माना और कहा कि इस कार को जब्त करने और जांच के लिए भेजे जाने का जो समय था, उस दौरान कार किसके कब्जे में थी और ये सील भी की गई थी कि नहीं, इसकी भी कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है। लिहाजा इसे भी दोषियों के खिलाफ ठोस सबूत नहीं माना जा सकता। पुलिस जांच की एक और कमी गिनवाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तीनों आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद इनकी पहचान के लिए कोई भी टेस्ट आइडेंटिफिकेशन परेड नहीं करवाई गई, जो कि करवाना अनिवार्य था। निचली अदालत की कार्रवाई पर भी सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठाए और कहा कि इस मामले में उनचास गवाहों में से दस गवाहों का बचाव पक्ष ने क्रॉस एग्जामिन ही नहीं किया, जिससे कि बचाव पक्ष के फेयर ट्रायल का अधिकार मारा गया। इसी तरह से पुलिस जांच और निचली अदालत की कई कमियों को गिनवाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इसका सीधा फायदा दोषियों को दिया। हालांकि देखा जाए तो अनामिका का डीएनए सैंपल आरोपियों की गाड़ी से मिले सैंपल से मैच हो गया था। लाल इंडिका कार के जैक में जो खून के धब्बे पाए गए थे, वो भी अनामिका के खून से मैच हो गए थे। अनामिका की लाश के पास मिला बम्पर का वो टुकड़ा आरोपियों की इंडिका कार का ही था। उसकी लाश के पास से ही राहुल का पर्स भी बरामद हुआ था, जिसमें उसका ड्राइविंग लाइसेंस और पैन कार्ड भी था। और सबसे इम्पोर्टेंट जो बात थी वो ये कि अनामिका का वजाइनल स्वैब की जब डीएनए प्रोफाइलिंग की गई तो वो भी इन तीन आरोपियों में से एक से मैच कर गई। और इन सब के बावजूद अगर देश की सबसे बड़ी अदालत दोषियों को रिहा कर देती है तो कानून व्यवस्था को लेकर जनता के जहन में कई सवाल खड़े हो जाते हैं। अगर मान भी लिया जाए कि ये तीनों लोग दोषी नहीं हैं तो फिर अनामिका का गुनहगार कौन है? अगर पुलिस की लापरवाही के चलते आरोपी बरी कर दिए जाएं और एक परिवार 11 साल की कानूनी लड़ाई लड़ने के बाद भी अपनी बेटी को इंसाफ नहीं दिला पाता तो इन सबका जिम्मेदार कौन है? खैर, सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले ने अनामिका के परिवार की कमर तोड़ दी। उसकी मां के आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे। अनामिका की मां का कहना है कि 11 साल बाद ये फैसला आया है। लड़ाई लड़ते लड़ते हार गई हूँ मैं। फैसले के इंतजार में जी रही थी, लेकिन अब जीने की इच्छा ही खत्म हो गई है। मुझे लगा था मेरी बेटी को इंसाफ मिल जाएगा, लेकिन नहीं मिला। अब किससे कहें हम? निर्भया केस की तरह अनामिका की मौत पर आक्रोश नहीं फूटा था। वो मीडिया की सुर्खियां नहीं बनी थी। उसके चले जाने के बाद बहसें नहीं हुई थी। कानून नहीं बदले गए थे। कोई नेता उसके घर नहीं पहुंचा था। यहाँ तक कि उसके पिता बेटी के लिए इंसाफ मांगने तत्कालीन सीएम के पास गए थे तो उन्हें ये कहकर टाल दिया गया था कि ऐसी घटनाएं तो होती ही रहती हैं। अनामिका के पिता ने बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना भी दिया, लेकिन गिने चुने लोगों के अलावा उनका साथ देने वहां कोई नहीं पहुंचा। बहरहाल वारदात के लगभग 11 साल बाद भी अनामिका का परिवार उस दुख से अभी तक उबर नहीं सका है। वो एक ऐसी अंधेरी दुनिया में फंसा है जहां सिर्फ इंसाफ की किरण ही उनकी जिंदगी में रोशनी ला सकती है। फिलहाल तो दिल्ली सरकार, अनामिका के पिता और उत्तराखंड बचाओ और उत्तराखंड लोक मंच ने सुप्रीम कोर्ट में एक रिव्यू पिटीशन दायर की है। अब आने वाले वक्त में इस पर क्या फैसला आता है ये तो वक्त ही बताएगा। फिलहाल इस केस पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चले मिलती हूँ जल्द ही एक नई Crime स्टोरी के साथ, तब तक के लिए रखिए अपना ढेर सारा ख्याल। Bye bye, take care.